Hello guys, I hope you all are well. Guys, हमने लास्ट क्लास में balancesheet स्टार्ट किया था, financialstatementanalysis, और हमने लास्ट क्लास में शेयर होल्डर फंड्स कंप्लीट किया था, जिसमें हमने sharecapital देखा था। उसके अंदर जो टाइप ऑफ शेयर कैपिटल्स हैं, जैसे authorise sharecapital, issued sharecapital, subscribe sharecapital, उन सबका डिटेल देखा था हमने। रिजर्व्स एंड सरप्लस किया था, टाइप ऑफ रिजर्व्स के कौन कौन से रिजर्व्स इंक्लूड होते हैं, money received against share warrants और share application money pending allotment. ये दोनों पॉइंट्स हमने फर्स्ट पॉइंट और सेकंड पॉइंट हमने balancesheet का कंप्लीट किया था। आज हम इस lecture में हमारा जो थर्ड पॉइंट है that is Non-Current Liabilities और हमारा फोर्थ पॉइंट Current Liabilities, ये दोनों पार्ट आज हम कंप्लीट करेंगे इस lecture में। ये Liabilities वाला पार्ट हमारा आज कंप्लीट कर लेंगे हम लोग। सो लेट्स स्टार्ट। देखो, हमारे पास अगर हम Liabilities की बात करें तो हमारे पास दो तरह की Liabilities है, नॉन करंट और करंट। ये जो बाइफर्केशन है नॉन करंट और करंट का, ये बाइफर्केशन हमारा आता है कुछ टाइम पीरियड की वजह से, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि कौन सा फैक्टर है जिसकी वजह से नॉन करंट और करंट लायबिलिटी का बाइफर्केशन बनता है, दोनों में डिफरेंस बनता है। देखो, हमारे पास एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, वो है सबसे पहला ऑपरेटिंग साइकिल। हमारे बिजनेस की एक ऑपरेटिंग साइकिल होती है, ठीक है। हर बिजनेस की अपनी एक ऑपरेटिंग साइकिल होती है और वो बिजनेस उस ऑपरेटिंग साइकिल के हिसाब से ऑपरेट करता है। उस टाइम पीरियड को हम कंसिडर करते हैं नॉन करंट Current Liabilities को कंसिडर डिफरेंस के लिए, और साथ ही साथ हमारे जो ट्वेल्व मंथ्स का टाइम पीरियड होता है, हमारे जो ट्वेल्व मंथ्स का फाइनेंशियल ईयर होता है, हम उसे भी कंसिडर करते हैं। तो दो फैक्टर्स हम कंसिडर कर रहे हैं करंट और नॉन करंट के डिफरेंस के बीच में। देखो, अब सबसे पहले क्या बोला है, operating cycle is the time between the acquisition of asset, processing, its processing and its realization into cash. हमने एसेट एक्वायर किया, एसेट का मतलब यहाँ पे रॉ मटेरियल सपोज, तो हमने हमारे बिजनेस में रॉ मटेरियल एक्वायर किया। रॉ मटेरियल एक्वायर करने के बाद हमने उसको कन्वर्ट करके बेच दिया और बेच के हमारे पास पैसा आ गया। ये जो पूरा साइकिल होता है, इस पूरे साइकिल को हम कहते हैं ऑपरेटिंग साइकिल, ठीक। क्वेश्चन में यहाँ पे साफ लिखा है कि अगर आपके बिजनेस का ऑपरेटिंग साइकिल आपको आइडेंटिफाई नहीं होता है, ठीक है, तो हमें ये मानना है, हमारा एजम्पशन है कि हमारा ऑपरेटिंग साइकिल ट्वेल्व मंथ्स का है। ट्वेल्व मंथ्स मतलब it is equal to financial year. तो देखो ऑपरेटिंग साइकिल कैसे बन रहा है। आपके बिजनेस में आपके पास कैश पड़ा है, ठीक है, you have a cash with you. अब आप क्या करते हैं, जब बिजनेस को स्टार्ट करते हैं, आपके पास कैश होता है, तो आप सबसे पहले उससे रॉ मटेरियल परचेज करते हैं, ठीक है। रॉ मटेरियल आज आपने परचेज किया तो रॉ मटेरियल ऐसा नहीं है कि वो रॉ मटेरियल आपके पास आते ही यूज़ में आ गया, वो रॉ मटेरियल आपके पास कुछ टाइम तक पड़ा रहेगा। सपोज एवरेज आपके पास थ्री मंथ थ्री मंथ्स तक वो रॉ मटेरियल हेल्ड अप रहा। एक्चुअली कंपनीज क्या करती हैं, रॉ मटेरियल थोड़ा एक्स्ट्रा मंगवाती है कुछ इमरजेंसी के लिए। मान लीजिए कभी सप्लायर ने रॉ मटेरियल नहीं दिया टाइम पे, तो कंपनीज थोड़ा एक्स्ट्रा रॉ मटेरियल भी मंगवा के रखती हैं। तो एवरेज ये माना है कि हमने रॉ मटेरियल परचेज़ किया और रॉ मटेरियल हमारे पास थ्री मंथ्स तक पड़ा रहा हमारे गोडाउन में। उसके बाद वो रॉ मटेरियल प्रोसेसिंग के लिए गया और प्रोसेसिंग करने के बाद मान लीजिए उसको फिनिश गुड्स में कन्वर्ट होने में टाइम लग गया फोर मंथ्स। तो यहाँ पे रॉ मटेरियल हेल्ड रहा थ्री मंथ्स के लिए, रॉ मटेरियल कन्वर्ट हुआ फोर मंथ्स में, कन्वर्ट होके कन्वर्ट हो गया फिनिश गुड्स में। अब जो फिनिश गुड्स बन गए हैं वो फिनिश गुड्स इतना जल्दी बिकते नहीं। ऐसा नहीं कि फिनिश गुड्स बना और फटाफट बेच दिया, इट रिक्वायर्स अ टाइम, ठीक है। तो वो फिनिश गुड्स इन्वेंट्री में हेल्ड रहे टू मंथ्स के लिए, इन्वेंट्री में पड़े रहे, फिनिश गुड्स गोडाउन में पड़े रहे, ठीक। सपोज हम कार मेकिंग कंपनीज की बात करते हैं, अभी तो ऑटोमोबाइल सेक्टर बहुत बूम पे है, इसलिए कार मेकिंग कंपनीज फटाफट ऑर्डर, इधर ऑर्डर आता है इधर कार बना के देती है। पहले ऐसा नहीं होता था। पहले कार मेकिंग कंपनीज अपने कार को बना के रखती थी और उनके पास एक बहुत बड़ी स्पेस हुआ करती थी, उस स्पेस में वो कार खड़ी रहती थी। तो फिनिश गुड्स बनने के बाद, जैसे रेफ्रिजरेटर्स वगैरह है या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम है, ये बनने के बाद कुछ टाइम तो पड़े रहते हैं कंपनीज के पास, तो they are held as a finish goods. Suppose they are held for two months, so this is the two month cycle, two months part. Now next is finish goods को आपने बेच दिया, पर वो जो फिनिश गुड्स हैं, ठीक है, वो आपने बेचा चार महीने की क्रेडिट पे, ठीक है। नॉर्मली जो कपड़ा होता है, शूटिंग शर्टिंग बेचते हैं, जो गारमेंट्स होते हैं, वो क्रेडिट क्रेडिट पे बिकते हैं। तो चार महीने की क्रेडिट पे बेचा गया उसको, मतलब क्रेडिट डेटर से पैसा कब आएगा? डेटर से पैसा आएगा चार महीने बाद, ठीक है। चार महीने बाद वो पैसा आया, डेटर से जो ट्रेड रिसीवेबल है, डेटर्स रिसीवेबल से उनका पैसा आ गया हमारे पास, और वो पैसा वापस से बिजनेस में आ गया हमारे पास। फिर हम उसने हमने वापस से एक रॉ मटेरियल परचेज किया और ये वापस से साइकिल चल निकली। तो ये पूरी Operating Cycle है, ये फोर मंथ्स हो गया। This whole cycle is operating cycle. अब कितने मंथ्स हो रहे हैं देखो, three plus four seven, seven और टू नाइन, और नाइन और फोर्टीन, थर्टीन मंथ्स। तो यहाँ पे हमारे पास जो Operating Cycle बन रही है, हमारी Operating Cycle बन रही है थर्टीन मंथ्स की। अब ये जो थर्टीन मंथ्स हैं, देखो हम किसको कंपेयर करते हैं, Non-Current Current Liabilities को बनाने के लिए हम एक तो थर्टीन मंथ्स की Operating Cycle को कंसिडर करते हैं, ठीक है, sorry this is operating cycle. हम तो एक, एक तो Operating Cycle को कंसिडर करते हैं और साथ ही जो हमारा ट्वेल्व मंथ्स का फाइनेंशियल ईयर है, ठीक है, हम ट्वेल्व मंथ्स का फाइनेंशियल ईयर भी कंसिडर करते हैं। इन दोनों को कंपेयर करते हैं, ठीक है, तब हमारे सामने निकल के आता है कि लाइबिलिटी कौन सी है, करंट लाइबिलिटी है या Non-Current लाइबिलिटी है। सबसे पहले हम पढ़ते हैं एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन जो करंट लाइबिलिटी को एक्सप्लेन कर रहा है कि हम किसको करंट लाइबिलिटी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद में हम आते हैं Non-Current liability. उसके बाद में हम ऑपरेटिंग साइकिल पढ़ेंगे। ऑपरेटिंग साइकिल पढ़ने के बाद हम Non-Current liabilities में आएंगे, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन हम करंट लाइबिलिटीज़ के बारे में पढ़ रहे थे। देखो, liabilities are classified as non current and current, ठीक है। एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन पहले करंट लाइबिलिटीज़ का। करंट लाइबिलिटीज़ हम बाद में डिटेल में पढ़ेंगे। Current liabilities are those liabilities which are expected to be settled in the company's normal operating cycle. एक ऐसी साइकिल, एक ऐसा, सॉरी, एक ऐसा लाइबिलिटी जो कंपनी की नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल में सेपरेट सेटल हो जाएगी, नॉर्मल ऑपरेटिंग साइकिल में सेटल होगी तो वो करंट लाइबिलिटी है। Due to be settled within twelve months, जो हमारे फाइनेंशियल ईयर है, ठीक है, हमारा जो balancesheet डेट है, हमेशा याद रखो balancesheet डेट को हम लोग क्या बोलते हैं, रिपोर्टिंग डेट, क्योंकि इस समय हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को हमारे शेयर होल्डर्स को रिपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो balance sheet date is always known as reporting date, ठीक है। रिपोर्टिंग डेट के बाद, आफ्टर रिपोर्टिंग डेट जो ट्वेल्व मंथ्स हैं वो हमारा एक फाइनेंशियल ईयर है पूरा। तो रिपोर्टिंग जैसे मान लीजिए we are closing our books of accounts on thirty first March twenty three, ये हमारा रिपोर्टिंग डेट है। इसके बाद ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर ये जो ट्वेल्व मंथ्स का पीरियड है, ठीक है, इस पीरियड में अगर कोई लाइबिलिटी सेटल होती है, ठीक है, तो दैट इज़ करंट लाइबिलिटी। तो अब यहाँ पे हमारे पास दो पैरामीटर्स हैं। अगर हम किसी लाइबिलिटी को करंट लाइबिलिटी कह रहे हैं तो हमें दो पैरामीटर्स को कंसिडर करना है, ठीक है। एक तो हमारा रिपोर्टिंग डेट से ट्वेल्व मंथ्स का क्राइटेरिया, ठीक है, और एक हमारा ऑपरेटिंग साइकिल का क्राइटेरिया। तो दो, एक ऑपरेटिंग साइकिल और ट्वेल्व मंथ्स, इन दोनों क्राइटेरियाज को कंसिडर करना है किसी भी लाइबिलिटी को करंट या नॉन करंट मानने से पहले। देखो अब यहाँ पे जो पहला एक्सप्लेनेशन है बॉक्स में, operating cycle is less than twelve months. किसी बिजनेस में ऑपरेटिंग साइकिल सेवन मंथ्स की है, ठीक है, मतलब सेवन मंथ्स में हमारा रॉ मटेरियल भी आ गया, रॉ मटेरियल को कन्वर्ट कर दिया और पैसा वापस आ गया बेचने के बाद। और एक लाइबिलिटी है जो टेन मंथ्स में ड्यू है, ठीक है, लाइबिलिटी हमें पे करनी है ten months, within ten months, ठीक है। लाइबिलिटी इज करंट लाइबिलिटी, ये लाइबिलिटी करंट लाइबिलिटी है, क्योंकि देखो यहाँ पर ऑपरेटिंग साइकिल कितने मंथ्स की है, सेवन मंथ्स की, और एक ट्वेल्व मंथ्स का क्राइटेरिया है, ठीक है। और हमारी लाइबिलिटी का सेटल होने का प्लान है टेन मंथ्स का, मतलब दस महीने में हम उसे पैसे देने हैं। तो देखो ये टेन मंथ्स है, ये सेवन मंथ्स से आउट है, सेवन मंथ से ज़्यादा है, ठीक है। तो ऑपरेटिंग साइकिल वाला क्राइटेरिया यहाँ पे फेल हो गया, ये फेल है क्राइटेरिया।
क्योंकि सेवन मंथ से ज़्यादा है टेन मंथ्स, तो ये ऑपरेटिंग साइकिल वाला क्राइटेरिया फेल हो गया। बट यहाँ पे ये जो ट्वेल्व मंथ्स का क्राइटेरिया है, ये जो टेन मंथ्स है, ये टेन मंथ्स ट्वेल्व मंथ्स के विद इन आ रहे हैं, इन इन ट्वेल्व मंथ्स आ रहे हैं, ठीक है। ट्वेल्व मंथ्स का क्राइटेरिया थोड़ा लंबा है, दो महीना ज़्यादा है, तो ये ट्वेल्व मंथ्स का जो क्राइटेरिया है ये फुलफिल हो रहा है हमारा क्राइटेरिया। अगर ये क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है तो इसका मतलब ये जो लाइबिलिटी है टेन मंथ्स वाली, ये लाइबिलिटी हमारे लिए करंट लाइबिलिटी है। I hope you understand about this. हमने दोनों क्राइटेरियाज को कंपेयर किया, ठीक है, और जो क्राइटेरिया फिट बैठा उसके हिसाब से हमने करंट और Non-Current लाइबिलिटी बना दिया। अगर दोनों ही क्राइटेरिया फिट नहीं होते तो फिर ये Non-Current लाइबिलिटी बन जाएगा, ठीक है। Now see the next example, if operating cycle is more than twelve months, यहाँ पे जो ऑपरेटिंग साइकिल है वो मोर देन ट्वेल्व मंथ्स है, तो देखो क्या बोला है, ऑपरेटिंग साइकिल है यहाँ पे फिफ्टीन मंथ्स की, ठीक है, और हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है, मतलब रिपोर्टिंग डेट से नेक्स्ट जो फाइनेंशियल ईयर वो हमारा है ट्वेल्व मंथ्स का, तो एक ट्वेल्व मंथ्स का क्राइटेरिया हो गया यहाँ पे, एक फिफ्टीन मंथ्स का। अब हम लाइबिलिटी देखते हैं, लाइबिलिटी कब सेटल होनी है। Liability is due to be settled in thirteen months, liability settle होगी थर्टीन मंथ्स में, ठीक है। अब यहाँ पे साफ दिख रहा है हमें ये लाइबिलिटी ट्वेल्व मंथ्स के क्राइटेरिया को पार कर चुकी है, मतलब ट्वेल्व मंथ्स का जो क्राइटेरिया उससे आउट है लाइबिलिटी, ट्वेल्व मंथ्स के बाद पे होनी लाइबिलिटी, तो इसका मतलब ये क्राइटेरिया हमारा फेल है, ट्वेल्व मंथ्स वाला क्राइटेरिया फेल हो गया। बट ये liability within operating cycle पे हो जाएगी, तो ऑपरेटिंग साइकिल वाला क्राइटेरिया हमारा फुलफिल हो गया। दोनों में से अगर एक भी क्राइटेरिया फुलफिल हो जाता है तो ये हमारे लिए करंट लाइबिलिटी बन जाती है। So this is current liability basically. इस तरह से हमें कंपैरिजन करना है और हमें ये पता लगाना है कि रिपोर्टिंग डेट पे हमारी लाइबिलिटी कौन सी है, करंट है या Non-Current है। No next is current liability हम किसको बोलते हैं? Current liabilities are held primarily for the purpose of trading. Trading मतलब कुछ ऐसी लाइबिलिटीज है जो हमारी लाइबिलिटीज है बट हम उनमें भी ट्रेडिंग कर रहे हैं। कैसे ट्रेडिंग कर रहे हैं देखो, सपोज मान लीजिए हमने वन लाख डिबेंचर्स इशू किए, ठीक है, हमने हमारी कंपनी के वन लाख डिबेंचर्स इशू किए और डिबेंचर हमारे लिए नॉर्मली लाइबिलिटी होती है, ठीक है, और वो भी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी डिबेंचर भी। तो ये सपोज हमारा क्राइटेरिया हम एग्जांपल समझते हैं कि हमने वन लाख डिबेंचर्स इशू किए, ये हमारे खुद के डिबेंचर्स हैं, हमारे लिए लाइबिलिटी है। हमने क्या किया, वन लाख डिबेंचर्स में से टेन थाउजेंड डिबेंचर्स हमने खुद ही खरीद लिए, हमारे खुद के डिबेंचर्स हमने खुद खरीद लिए।
तो ये जो टेन थाउजेंड डिबेंचर्स है हमने क्यों खरीदे? हमने खरीदे हैं ट्रेडिंग के लिए। हमारी लाइबिलिटी को हमने व्यापार के लिए खरीदा है, for trading purpose, it is held for trading purpose. हम डिबेंचर कभी, हमारे डिबेंचर का अगर मार्केट प्राइस बढ़ गया तो हम उनको बेच देंगे, वापस मार्केट प्राइस कम हो गया तो ख़रीद लेंगे। तो जब तक ये डिबेंचर हमारे पास है, मतलब रिपोर्टिंग डेट पे हम इन डिबेंचर्स को, ये जो टेन थाउजेंड डिबेंचर्स हैं, इनको हम Current Liability में पुट करेंगे, they are Current Liability. तो वन लाख में से टेन थाउजेंड डिबेंचर्स की ट्रेडिंग हम खुद कर रहे हैं, they are held for trading with us, तो वो Current Liability है। और बचे कितने? नाइन्टी थाउजेंड। ये जो नाइन्टी थाउजेंड डिबेंचर्स है इनको हमें रीपे करना है एक साल के बाद, तो ये बन जाएगा Non-Current Liability. तो वन लाख में से नाइन्टी थाउजेंड बन गए नॉन करंट और टेन थाउजेंड बन गए Current Liability. So those liabilities which are held for trading is Current Liability. No, अभी हमारे पास fourth criteria, there is no unconditional right to defer the settlement for at least twelve months after the reporting date. एक ऐसी लाइबिलिटी जिसमें हमें पक्के से पता है कि हमारे पास कोई राइट ही नहीं है कि हम ट्वेल्व मंथ्स के बाद पे करेंगे, ठीक है, there is no right with us, हमारे पास कोई अनकंडीशनल राइट नहीं है, ठीक है। So if the company has a liability due to due for settlement within twelve months of the balancesheet date and it does not have the right to defer और पोस्टपोन। डेफरमेंट मतलब क्या होता है? पोस्टपोन करना, पोस्टपोन द सेटलमेंट, जिसका सेटलमेंट हम कभी पोस्टपोन कर ही नहीं सकते। हम पोस्टपोन सेटलमेंट नहीं, मतलब हम हमारा जो सेटलमेंट है उसको पोस्टपोन नहीं कर सकते, मतलब हमें विद इन ट्वेल्व मंथ्स उस लाइबिलिटी को पे करना ही करना है, कुछ भी हो जाए। तो इसका मतलब वो हमारे लिए फिर Current Liability है। रिपोर्टिंग डेट से ट्वेल्व मंथ देखो हमेशा। हमारा सपोज रिपोर्टिंग डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी थ्री, तो यहाँ से ट्वेल्व मंथ्स देखो, यहाँ से ट्वेल्व मंथ मतलब पूरा twenty three twenty four, the whole twenty three twenty four financial year, ये ट्वेल्व मंथ्स का क्राइटेरिया है। इन ट्वेल्व मंथ्स में अगर आपको फाइनेंशियल लाइबिलिटी को पे करना ही है, आपके पास कोई राइट नहीं है कि आप उसको डेफर कर सको, पोस्टपोन कर सको, तो Current Liability है। सो, अब हमारे पास एक छोटा सा एग्जाम्पल है जिसमें हमने कंपैरिजन किया है। देखो कुछ हम लाइबिलिटी को क्या माने, करंट माने या नॉन करंट माने। जैसे ट्रेड पेबल हमारी एक लाइबिलिटी है, यहाँ पे हमने ट्रेड पेबल का एग्जाम्पल लिया है। ट्रेड पेबल एक हमारी ऐसी लाइबिलिटी जो करंट भी हो सकती है, नॉन करंट भी हो सकती है। अभी जब आप balancesheet को आगे स्टडी करेंगे तो you will get the answer. तो करंट नॉन करंट कैसे माने, देखो कैसे। First example, first situation, this is situation number, case number one. Operating cycle ten months, expected period of payment eight months, हमें आठ महीने में पेमेंट करना है। और एक क्राइटेरिया यहाँ पे ले लेते हैं ट्वेल्व मंथ्स, ठीक है। पहले इन दोनों क्राइटेरियाज को देखो, ऑपरेटिंग साइकिल है टेन मंथ्स और हमारे पास एक क्राइटेरिया ट्वेल्व मंथ्स, ठीक।
लाइबिलिटी सेटल होनी एट मंथ्स, तो ये ऑपरेटिंग साइकिल के अंदर भी आ रही है और एट मंथ ट्वेल्व मंथ्स के अंदर भी आ रहा है। इसका मतलब श्योरली करंट लाइबिलिटी, क्योंकि दोनों क्राइटेरिया फुलफिल कर रही है, दोनों के अंदर आ रही है, ठीक है। So it is less than operating cycle and within twelve months, ठीक। नेक्स्ट, ऑपरेटिंग साइकिल है हमारी टेन मंथ्स, लाइबिलिटी सेटल होनी ट्वेल्व मंथ्स, ठीक है। तो यहाँ पे दो क्राइटेरिया है, ट्वेल्व मंथ्स की लाइबिलिटी इस क्राइटेरिया के हिसाब से फेल हो गई क्योंकि ऑपरेटिंग साइकिल सिर्फ टेन मंथ्स की है और लाइबिलिटी हमें इसके बाद पे करनी है, तो एक क्राइटेरिया फेल। बट जो ट्वेल्व मंथ्स का क्राइटेरिया है वो फुलफिल हो रहा है क्योंकि लाइबिलिटी ट्वेल्व मंथ्स में ही पे करनी है और ट्वेल्व मंथ्स का हमारा क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है, ठीक है, सेकंड क्राइटेरिया। तो ये सेकंड क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है इसलिए करंट लाइबिलिटी है, because as it will get settle exactly in twelve months. This is reason. Exam में ऐसा क्वेश्चन आता है तो रीजन भी लिखना आपको, ठीक है। ट्रेड पेबल है हमारा टेन मंथ्स, ठीक, और लाइबिलिटी सेटल होनी है फिफ्टीन मंथ्स में। तो देखो एक तो क्राइटेरिया है टेन मंथ्स का, एक क्राइटेरिया है ट्वेल्व मंथ्स का, और लाइबिलिटी आपकी सेटल होनी है फिफ्टीन मंथ्स में। तो साफ दिख रहा है कि ये लाइबिलिटी दोनों क्राइटेरियाज को ओवरराइट कर रही है। लाइबिलिटी दोनों क्राइटेरियाज मतलब दोनों के बाहर जा रही है, तो बाहर जा रही है तो कौन सी लाइबिलिटी है? Non current liability, because it is to be settled after operating cycle and after twelve months criteria. Next, operating cycle eighteen months की है, बहुत बड़ी ऑपरेटिंग साइकिल है, लाइबिलिटी सेटल होनी फिफ्टीन मंथ्स में, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्राइटेरिया है एटीन मंथ्स का, एक क्राइटेरिया ट्वेल्व मंथ्स का, और लाइबिलिटी सेटल होनी फिफ्टीन मंथ्स में। तो फिफ्टीन मंथ इससे तो आगे जा रहा है, ये क्राइटेरिया फेल है, ये क्राइटेरिया फेल हो गया, बट फिफ्टीन मंथ्स एटीन मंथ्स के अंदर ही आ रहा है, तो इसका मतलब ये करंट लाइबिलिटी, रिपोर्टिंग डेट पे हम इसको करंट लाइबिलिटी मानेंगे। नो, नेक्स्ट, ऑपरेटिंग साइकिल है एटीन मंथ्स की, ठीक है, और एक्सपेक्टेड पीरियड ऑफ सेटलमेंट है ट्वेंटी फोर मंथ्स। तो एक क्राइटेरिया एटीन मंथ्स, एक क्राइटेरिया हमारा ट्वेल्व मंथ्स, और लाइबिलिटी सेटल होनी है हमारी ट्वेंटी फोर मंथ्स में। तो ये लाइबिलिटी दोनों से आउट हो रही है। Twenty four months are higher than eighteen months and they are higher than twelve months. So this, यहाँ पे दोनों क्राइटेरिया फेल हो रहे हैं, इसका मतलब ये लाइबिलिटी कौन सी है? Non current liability. So these are the basic criterias to make the liability as a current और नॉन करंट। लाइबिलिटी हमेशा लाइबिलिटी होती है, हम सिर्फ उसका क्लासिफिकेशन नॉन करंट और करंट में करते हैं। लाइबिलिटी का मतलब सेम है, हमें we have an obligation to pay, हमें पैसा पे करना है, but it has been classified as, यहाँ पे हम सिर्फ क्लासिफिकेशन कर रहे हैं, हम लाइबिलिटी का नेचर नहीं बदल रहे हैं। कभी भी याद रखो, we are just doing the classification, we are not changing the nature of the liability. Liability is always liability, simple. Just to classify, just to represent That liability into the balancesheet we use the criterias. Now अब हमारे पास है non current liability. Non current liability की जो डेफिनेशन है वो डेफिनेशन नेगेटिवली डिफाइंड है। नेगेटिवली डिफाइंड का मतलब क्या है, जो लायबिलिटी करंट लायबिलिटी नहीं है वो लायबिलिटी Non-Current liability है। मतलब Non-Current liability की अपनी कोई डेफिनेशन नहीं है। सिंपल बोला है जो लायबिलिटी करंट लायबिलिटी नहीं है वो Non-Current liability है, सिंपल सी बात है। अब उसमें सबसे पहला आता है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, ऐसा पैसा जो हमने लॉन्ग टर्म पर्पस के लिए बोरो किया है, ठीक है। So borrowing means the amount taken as a loan, हमने लोन लिया है किसी से भी X Y Z, and is a long term loan. Long term means it is payable after either operating cycle और आफ्टर 12 मंथ्स, मतलब तब ये नॉन लॉन्ग टर्म बोरोइंग है हमारी। Payable period, payable period is greater than operating cycle and 12 months, ये अगर कंडीशन है हमारी तो ये हमारी लॉन्ग टर्म बोरोइंग है, ठीक है। Long term borrowings are shown under the <clears throat> head in the note to accounts. Note to accounts में लॉन्ग टर्म बोरोइंग की डिटेल्स आती हैं। क्या क्या आता है देखो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में। लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में आता है हमारे पास debentures, bonds, term loan taken from banks and other parties, ठीक है, पब्लिक डिपॉजिट, पब्लिक से हम डिपॉजिट लेते हैं। कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं जो, अ, ए प्लस रेटिंग की कंपनीज होती है, कंपनीज को A plus rating, B plus rating, ऐसी रेटिंग्स होती है कंपनीज की। जो कंपनीज ए प्लस रेटिंग में आती हैं, ठीक है, वो कंपनीज पब्लिक डिपॉजिट ले सकती है, मतलब पब्लिक से पैसा ले सकती है in the form of deposit. तो public deposit is also long term borrowing. Now other loans and advances, कुछ ऐसे लोन्स एंड एडवांसेस हैं जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में आ रहे हैं हमारे। नो अब हमारे पास है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स के बाद deferred tax liabilities net. Deferred tax liabilities net का मतलब क्या है, देखो ये एक अलग ही, अ, टॉपिक है, हालाँकि आपके सिलेबस में कवर अप नहीं होता है, बट इसका एक छोटा सा एक्सप्लेनेशन इंपॉर्टेंट है। देखो क्या होता है कि जब हम इन, अ, कंपनीज की, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाते हैं तो कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स हमें दो लॉ के हिसाब से बनाने पड़ते हैं। एक हमें बनाना पड़ता है कंपनीज लॉ के हिसाब से, कंपनीज एक्ट के हिसाब से, और एक हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना पड़ता है इनकम टैक्स एक्ट के हिसाब से, ठीक है। तो जब हम दोनों को कंपेयर करते हैं, कंपनीज एक्ट के हिसाब से जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए वो हमें देता है अकाउंटिंग इनकम, ठीक है, और अगर हमने इनकम टैक्स के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए तो वो हमें देता है टैक्सेबल इनकम, ठीक। जब भी Accounting income is greater than taxable income. आपकी जो इनकम शो हो रही है वो अकाउंटिंग इनकम है, ठीक है, टैक्सेबल इनकम से ज़्यादा है, ठीक है। जिस इनकम पे आपको टैक्स देना है वो इनकम तो इनकम टैक्स के हिसाब से, हिसाब से कम है। एक्चुअली हमारे पास दो डिपार्टमेंट्स हैं, एक है आरओसी कंपनीज एक्ट वाला डिपार्टमेंट और एक है हमारे पास income tax department. Income tax department ROC के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स नहीं एक्सेप्ट करता है, तो हमें इनकम टैक्स के हिसाब से फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अलग बनाने पड़ते हैं और कंपनीज एक्ट के हिसाब से अलग बनाने पड़ते हैं। तो जब भी हमारे पास हमारी अकाउंटिंग इनकम ज़्यादा होती है टैक्सेबल इनकम से, ठीक है, तो एक लाइबिलिटी खड़ी हो जाती है जिसको हम कहते हैं डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी। मतलब अगर मान लीजिए ये इनकम है पाँच लाख की, ठीक है, और टैक्सेबल इनकम है चार लाख, मान लीजिए हमको पाँच लाख पे टैक्स पे करना है, अकाउंटिंग इनकम बोल रही है कि आपको पचास हज़ार का टैक्स पे करना है, बट डिपार्टमेंट बोल रहा है ना ना आपको तो चालीस हज़ार का टैक्स पे करना है। तो हम टैक्स एक्चुअल में पे तो करेंगे चालीस हज़ार ही, ये तो श्योर है, क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ज़्यादा टैक्स नहीं लेगा हमसे, चालीस हज़ार ही लेगा। बट बुक्स में हम टैक्स कितना बताएँगे, बुक्स में हम टैक्स बताएँगे पचास हज़ार, ठीक है। तो पचास हज़ार अगर आपने टैक्स बताया बुक्स में, ठीक है, तो पचास हज़ार में से आपने पे कितना किया है, पचास हज़ार में से आपने पे किया है सिर्फ चालीस हज़ार एक्चुअल में टैक्स के हिसाब से। तो दस हज़ार जो है वो दस हज़ार हमारी डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी मान के हम बुक्स में रखते हैं हमारे पास। It is just a figure report in the books of account, that is deferred tax liability. इसी तरह से आगे आएगा हमारे पास डेफर्ड टैक्स असेट, ये उसका उल्टा होगा, ठीक है। So this is very simple और वैसे पूछा नहीं जाता एग्जाम में because it is not in your syllabus. Now next is other long term liabilities. Other long term liabilities मतलब लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स के अलावा, बोरोइंग्स में हम पैसा बोरो कर रहे हैं, but other long term liabilities में हम किसी और चीज़ से की वजह से लाइबिलिटी क्रिएट हो रही है हमारे सामने। जैसे हमने गुड्स खरीदा तो हमारे पास ट्रेड पेएबल एक लाइबिलिटी इनकर हो रही है। ट्रेड पेएबल मतलब जब भी हम सप्लायर को पैसा देना है वो ट्रेड पेएबल है। अगर हमें सप्लायर को पैसा देना है आफ्टर ट्वेल्व मंथ्स, तो यहाँ पे हमने पैसा बोरो नहीं किया, so it is not a long term borrowing, it is a long term liability because you purchase the goods from supplier from, ठीक है। Next is premium payable on redemption of debentures. कभी कभी ऐसा होता है हम डिबेंचर्स जब इशू करते हैं तो डिबेंचर्स इशू करने के बाद जो पैसा आता है हम डिबेंचर होल्डर को बोलते हैं कि तुमने हमें सौ रुपये दिए हैं, हम तुम्हें रीपेमेंट के टाइम पे एक सौ दस रुपये देंगे। तो ये जो दस रुपीज़ एक्स्ट्रा देंगे, टेन रुपीज़ जो हम एक्स्ट्रा पे करेंगे, ठीक है, ये है प्रीमियम।
ये हमारे लिए एक अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है। Premium payable on redemption of preference shares, same case है। अगर प्रेफरेंस शेयर हमने सौ में इशू किया है और हमने उनको प्रॉमिस किया है कि रीपेमेंट के समय में एक सौ दस रुपये देंगे आपको, तो ये जो दस रुपये का एक्स्ट्रा पेमेंट है, ये दस रुपये का एक्स्ट्रा पेमेंट प्रीमियम है। <clears throat> तो प्रीमियम अमाउंट हमारे लिए अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी है। नो लॉन्ग टर्म प्रोविजंस, हमारे बिजनेस में हम कुछ एंटिसिपेटेड लाइबिलिटीज़ होने वाली होती है, हमें पता है फ्यूचर में हमारी लाइबिलिटी होगी, हमें फ्यूचर में कुछ पेमेंट करना है, उनके लिए हम पहले से प्रोविज़न बना देते हैं, ठीक है। तो ये जो हमने प्रोविज़न बनाया है, ये अगर लॉन्ग टर्म प्रोविज़न, मतलब ये पेएबल है आफ्टर ट्वेल्व मंथ्स और after operating cycle, if provision payable is greater than the time period is greater than twelve months और operating cycle, then it is a long term provision. So it will be classified as, uh, long term liability, Non-Current liability. तो देखो अभी हमारे पास चार क्राइटेरियाज आ गए Non-Current liabilities में, चार हमारे पास टॉपिक्स हैं। पहला है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स एल टी बी, फिर है दूसरा डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी, तीसरा है हमारे पास अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ और चौथा है लॉन्ग टर्म प्रोविजंस, ठीक है। यहाँ पे आके हमारा Non-Current liabilities वाला पार्ट कंप्लीट हो जाता है। Non-Current liabilities में हमारे पास ये ही चार क्राइटेरियाज हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं Current liabilities। देखो अब आपको याद करना है ना कि कौन-कौन से पॉइंट्स किस-किस में आएंगे, तो आप इस तरह से याद कर सकते हो। Non-Current liability N C L is L T B, sorry so first is long term borrowing L T B, then deferred tax liability D T L, ठीक है, then other long term liabilities, तो other long term liabilities O L L, other long term liabilities, and last is L T P, ठीक। So Non-Current liability is equal to L T B plus O D T L plus O L L plus L T P. ये याद कर, करने का क्राइटेरिया, ठीक है। एक चीज़ और बताता हूँ, जब आप रेशियो एनालिसिस चैप्टर पढ़ेंगे तो आपके पास एक वर्ड आएगा डेट, हमेशा डेट अपॉन इक्विटी हमारा एक रेशियो होता है, ठीक है। तो डेट वर्ड हमेशा कैसे याद रखना आपको, L T B plus L T P, हमेशा इस तरह से याद रखो। अब आपको डेट को याद करने की ज़रूरत नहीं है। डेट का मतलब है L T B, L T B माने लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स और एल टी पी माने long term provisions. So that is L T B plus L T P, that, that's it. Now next is current liabilities. Current liabilities की हम डेफिनेशन पढ़ चुके हैं। करंट लाइबिलिटी में चार क्राइटेरियाज हैं, या तो ऑपरेटिंग साइकिल के विद इन पेबल हो रही हो, पहला क्राइटेरिया ऑपरेटिंग साइकिल के विद इन पेबल हो रही हो, दूसरा क्राइटेरिया ट्वेल्व मंथ्स के विद इन पेबल हो रही हो, तीसरा क्राइटेरिया हमने हेल्ड फॉर ट्रेडिंग हो, ठीक है, ट्रेडिंग मतलब हम हमारी लाइबिलिटी में ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है, और चौथा क्राइटेरिया हमारे पास हम उसको डेफर नहीं कर सकते, हम लाइबिलिटी को पोस्टपोन नहीं कर सकते। इन चारों क्राइटेरियाज में अगर कुछ भी क्राइटेरिया होता है वो हमारी करंट लाइबिलिटी है, ठीक है। अब उसमें सबसे पहला है short term borrowings. Short term borrowings मतलब हमने पैसा बोरो किया है शॉर्ट टर्म के लिए, पेएबल है विद इन ऑपरेटिंग साइकिल और ट्वेल्व मंथ्स, इन दोनों के विद इन विद इन पेएबल हमें पैसा पे करना है, ठीक है। तो शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स का पार्ट है। एग्जाम्पल मतलब शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में क्या क्या इंक्लूड होता है, देखो सबसे पहले शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में इंक्लूड हो रहा है loans repayable, loans repayable on demand, ठीक है। ऐसा लोन ले रखा हमने बैंक से, वो बैंक हमें कभी भी फ़ोन कर देगा, बैंक हमें कॉल करेगा कि भैया आज ही लोन पे करो, मतलब रीपेमेंट करो लोन का। तो जब भी बैंक हमें कभी भी फ़ोन कर देगा, बैंक कहेगा रीपेमेंट करो, तो हमें इमीडिएट रीपेमेंट करना पड़ेगा। इसलिए हम उस लोन को लिखते हैं loan repayable on demand. Demand जब भी होगी हमें पे करना है, that is short term borrowings. Bank overdraft हम अच्छे से जानते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट क्या होता है या कैश क्रेडिट लिमिट क्या होती है, ये शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स है। अगर आपने जनवरी मंथ में पैसा ओवरड्रॉ किया, ठीक है, जनवरी मंथ में ओवरड्रॉ किया तो आपको फरवरी के टेंथ ऑफ फरवरी तक वापस पैसा जमा कराना ओवरड्राफ्ट में। क्रेडिट में भी ऐसे ही होता है, कैश क्रेडिट में। तो आपको जल्दी से पैसा जमा कराना है, ट्वेल्व मंथ्स का क्रॉस नहीं कर सकते आप, विद इन ट्वेल्व मंथ्स से आपको पैसा जमा कराना है। तो this liability is basically current liability. अब देखो, अब हमारे पास एक डिफरेंट तरह की करंट लाइबिलिटी है, ठीक है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स का पार्ट है, वो है हमारे पास करंट मैच्योरिटीज और लॉन्ग टर्म डेट्स। देखो हमने एक लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी इनकर करी थी पहले, ठीक है, सपोज मान लीजिए लॉन्ग टर्म लोन लिया था हमने, बट वो लोन नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स में या हमारी नेक्स्ट जो ऑपरेटिंग साइकिल है उसमें पे ऑफ हो जाएगा। फॉर एग्जांपल हमने एक लोन लिया था मान लीजिए फर्स्ट अप्रैल 2021 को, 21 को, और अभी मान लीजिए हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, हमारा फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होने वाला है 2023 को, ठीक। ये लॉन्ग टर्म लोन है क्योंकि 2021 में लिया हमने, कितने साल इसको हमारे पास आउटस्टैंडिंग रखा, 21 22 22 23 ना, इसको एक काम करते हैं डेट को थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं। ये लॉन्ग टर्म लोन मान लीजिए हमने इनकर किया था फर्स्ट अप्रैल 2018 को, लोन लिया था हमने फर्स्ट अप्रैल 2018 को, तो कितने फाइनेंशियल ईयर्स हो गए देखो, अट्ठारह उन्नीस, उन्नीस बीस, ठीक है, बीस इक्कीस, इक्कीस बाईस, ठीक है, और बाईस तेईस, ठीक है, बाईस तेईस, और ये पे हो जाएगा फॉर एग्जांपल थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023 को पे हो जाएगा। अब देखो अट्ठारह उन्नीस के फाइनेंशियल ईयर में लॉन्ग टर्म था, ये लॉन्ग टर्म था, लॉन्ग टर्म था, लॉन्ग टर्म था। बाईस तेईस में आके जब तेईस तारीख को हम मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी थ्री को जब हम रिपोर्ट कर रहे हैं, ये हमारी रिपोर्टिंग डेट है। रिपोर्टिंग डेट से अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, रिपोर्टिंग डेट से नाइन मंथ्स के अंदर, आज हमारी रिपोर्टिंग डेट है इसके नाइन मंथ्स, नाइन मंथ्स कब हो रहे हैं? दिसंबर को, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ये रीपे हो जाएगा। तो कोई सा भी लॉन्ग टर्म डेट अगर नेक्स्ट ट्वेल्व मंथ्स में, आज हमारी रिपोर्टिंग डेट है और आज हमारी रिपोर्टिंग डेट से ट्वेल्व मंथ्स में अगर रीपे हो जाएगा, ठीक है, तो ये हमारी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी से करंट लाइबिलिटी में आ जाएगा। और करंट लाइबिलिटी में कौन सा हेड में आएगा? शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में। और उसका सब हेड क्या होगा? उसका सब हेड होगा current maturities of long term debts. ये एक अलग ही हेड है जो हमारा लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ को, Non-Current liabilities को हम शॉर्ट टर्म में ले आते हैं इस हेड में, क्योंकि वो था पहले था लॉन्ग टर्म, अब वो रीपे होने वाला है इस फाइनेंशियल ईयर में, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर तक रीपे हो जाएगा, तो वो करंट मैच्योरिटीज़ में आ जाएगा। I hope you understand about this. Next is deposits. Deposit मतलब हमने ऐसा पैसा बाजार से लिया है, ऐसे डिपॉजिट्स हमारे पास जो हमें विद इन ट्वेल्व मंथ्स पे करने हैं। Loans from other parties repayable within twelve months from the date of loan. जब हमने लोन लिया उसके बारह महीने के अंदर हमें उसका रीपे करना है, ठीक है, तो that is short term borrowing. And other loans and advances, जो अदर लोन्स एंड एडवांसेस हैं जो हमने बिजनेस पर्पज़ के लिए लिए बट अभी हमें विद इन ट्वेल्व मंथ्स हमें उन्हें पे करना है, तो these all are short term borrowing basically. So the first head within the current liability is short term borrowings. Next is trade payables. Those trade payables, हमने यहाँ पे ट्रेड पेएबल्स को अलग से बताया क्योंकि ट्रेड पेएबल हमारे बिजनेस की इंपॉर्टेंट लाइबिलिटी है। ये लाइबिलिटी इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि हमारे बिजनेस में हम रोज़ाना ट्रेड पेएबल इनकर करते हैं, तो हमने बोरोइंग्स और सारी लाइबिलिटी से अलग बताया है इसको, ठीक है। So it include sundry creditors and bills payable. हमेशा याद रखो ट्रेड पेएबल एक कॉमन वर्ड है, ठीक है। ट्रेड पेएबल में आता है सन्ड्री क्रेडिटर्स, या अगर उसने हमें बिल दे दिया बिल्स ऑफ एक्सचेंज, तो वो बिल पेएबल भी ट्रेड पेएबल में आता है। ट्रेड पेएबल एक कॉमन वर्ड है। नो, ट्रेड पेएबल्स के बाद आता है अदर करंट लाइबिलिटीज़। कुछ छोटी छोटी लाइबिलिटीज़ हैं, उसमें सबसे पहला है interest accrued but not due on borrowings. ये बहुत ही डिफरेंट क्राइटेरिया है, interest accrued but not due on borrowings. देखो इसमें क्या होता है बेसिकली, सपोज मान लीजिए हम, हमने एक, अ, डिबेंचर इशू किया है, ठीक है। ये डिबेंचर का जो इंटरेस्ट है ये हम ड्यू करते हैं जून और दिसंबर में, दो हमारी डेट्स हैं। नॉर्मली भी डिबेंचर छः महीने में डिबेंचर इंटरेस्ट ड्यू होता है, तो एक तो ड्यू होता है जून में और एक ड्यू होता है दिसंबर में। अब जो डिबेंचर ड्यू ही जून और दिसंबर में होगा उनमें क्या होता है, हमारा फाइनेंशियल ईयर क्लैश करता है। कैसे देखो, हमारा फाइनेंशियल ईयर चल रहा है सपोज मान लीजिए फर्स्ट अप्रैल ट्वेंटी थ्री से, और ये फाइनेंशियल ईयर क्लोज होगा थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर को। और अप्रैल के बाद एक हमने पे किया जून ट्वेंटी थ्री को, ठीक है, और एक हम पे करेंगे दिसंबर ट्वेंटी थ्री को, ड्यू होगा नेक्स्ट दिसंबर ट्वेंटी थ्री को। नेक्स्ट इसके बाद ड्यू होगा थर्टी फर्स्ट दिसंबर या it will be better December twenty three, December, हाँ दिसंबर ट्वेंटी थ्री, ठीक है। अब देखो जून वाला हमने पे कर दिया, इट्स ऑल राइट, इस पार्ट को हम छोड़ दो। दिसंबर ट्वेंटी थ्री में ड्यू होगा, ठीक है। अब इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहाँ पर जून और दिसंबर में जो पे हुआ, इन दोनों के बाद एक ऐसा टाइम पीरियड है जिसमें हमारा इंटरेस्ट अक्रू ही नहीं हुआ। सपोज ये थर्टी फर्स्ट दिसंबर है ट्वेंटी थ्री, इसके पहले था जून ट्वेंटी थ्री जिसमें हमने पे कर दिया, ठीक है। हमारा फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट हुआ अप्रैल ट्वेंटी थ्री और इसके बाद हमारा फाइनेंशियल ईयर क्लोज हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर। इस दिसंबर ट्वेंटी थ्री और थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर के बीच में यहाँ पर, यहाँ पर हमारा टाइम पीरियड है थ्री मंथ्स का, जनवरी फरवरी मार्च। ये थ्री मंथ्स का जो इंटरेस्ट है ये ड्यू होगा जून ट्वेंटी फोर को, थ्री मंथ्स का इंटरेस्ट। अब ये ड्यू तो होगा ट्वेंटी फोर को, बट हम हमारी अकाउंटिंग करते हैं एक्रूअल बेसिस पे। तो जब तीन महीने का इंटरेस्ट है उसकी अकाउंटिंग हम एक्रूअल बेसिस पे कर रहे हैं, तो हम इस इंटरेस्ट को अक्रू कर देंगे, पर लिखेंगे क्या, interest accrued but not due. अभी ड्यू नहीं हुआ है, बुक्स में आएगा नहीं। बुक्स में कब आएगा, जून ट्वेंटी फोर को, जब हम रीपे करेंगे। बट थर्टी फर्स्ट मार्च को जब हम फाइनेंशियल ईयर क्लोज करेंगे, तो ये जो तीन महीने का दिसंबर से लेके ये तीन महीने का जो इंटरेस्ट है, हम थर्टी फर्स्ट मार्च को इसको अक्रू कर देंगे। अक्रू और ड्यू में फ़र्क क्या है, देखो एक्रू का मतलब है कि हमारा इंटरेस्ट लगातार चल रहा है, इंटरेस्ट हमारा चल रहा है, इंटरेस्ट बन रहा है, ठीक है। हमने अगर तीन महीने पैसा यूज़ में लिया है तो इंटरेस्ट बन रहा है, दैट इज़ अक्रू। और ड्यू का मतलब है उसको बुक्स में लेके आना। एक्चुअल में हम बुक्स में लाएँगे जून ट्वेंटी फोर में, और जून ट्वेंटी फोर तो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में, जून ट्वेंटी फोर पड़ेगा हमारा ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव वाले फाइनेंशियल ईयर में। तो इसका मतलब ये तीन महीने का इंटरेस्ट हमें अक्रू करना पड़ेगा थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी फोर को। This is interest accrued but not due, ठीक है। तो ये करंट लाइबिलिटी थ्री मंथ्स की, थ्री मंथ्स का जो इंटरेस्ट है हमें बुक्स में अक्रू करना पड़ेगा और अक्रू करके उसको बुक्स में बताना पड़ेगा कौन से हेड में, interest accrued but not due. अब देखो नेक्स्ट है हमारे पास interest accrued and due on borrowings. ये कैसा इंटरेस्ट है जो अक्रू भी हो गया है, ड्यू भी हो गया, हम बुक्स में भी लेके आ गए हैं इसको, बट हमने पे नहीं किया है, नॉट पेड, ठीक है। तो ये जो पे नहीं किया है ये हमारा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है, और ये जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट है, ये आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट हमारे लिए करंट लाइबिलिटी बन जाएगा। हम इसको करंट लाइबिलिटी में बताएंगे, अदर करंट लाइबिलिटीज़ में। इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, ऐसी इनकम जो आपको रिसीव तो हो गई है बट आपने उसके अगेंस्ट में सर्विसेज नहीं दी अभी तक, ठीक है। जब आप सर्विसेज दोगे तब वो आपके लिए इनकम बनेगी, जब तक आप सर्विसेज नहीं दोगे तो वो जो पैसा आपके पास आया है वो पैसा आपके लिए करंट लाइबिलिटी है, वो लाइबिलिटी के फॉर्म में पड़ा रहेगा। जैसे फॉर एग्जांपल ट्यूशन फीस, मैं ट्यूशन पढ़ाता हूँ और स्टूडेंट मुझे एडवांस फीस देते हैं, ठीक है। जब तक मैं एडवांस फीस, मेरे पास एडवांस फीस आ चुकी है, और जब तक मैं अपना सिलेबस कंप्लीट नहीं करूँगा, ठीक है, तब तक ये एडवांस फीस मेरे लिए लाइबिलिटी है, ये मेरे लिए इनकम नहीं है, क्योंकि मुझे सिलेबस कंप्लीट करना है। तो सिलेबस कंप्लीट होगा उसके बाद ही फीस मेरी इनकम बनेगी। This is main thing. Now unpaid dividends, कुछ ऐसे शेयर होल्डर्स होते हैं जिनका हमें पता नहीं पड़ पाता कि वो शेयर होल्डर ने डिविडेंड क्लेम क्यों नहीं किया। शेयर होल्डर डिविडेंड क्लेम करता है, बट कभी-कभी कुछ शेयर होल्डर कि जैसे किसी शेयर होल्डर की डेथ हो गई तो शेयर होल्डर ने डिविडेंड क्लेम नहीं किया, तो ऐसा डिविडेंड का अमाउंट जो अभी तक क्लेम नहीं हुआ है वो dividend amount other current liabilities में अनपेड डिविडेंड्स के नाम से पड़ा रहता है। Excess application money refundable and interest accrued thereon. Company ने कंपनी को एक्सेस एप्लीकेशन मनी रिफंड करना था, कंपनी ने एप्लीकेशन मनी भी रिफंड ही नहीं किया, शेयर की एप्लीकेशन आई बट पैसा रिफंड करना था, तो जो पैसा रिफंड करना है या अगर उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट अक्रू हुआ है तो वो अदर करंट लाइबिलिटीज़ में पड़ा रहेगा। Unpaid mature deposits and interest accrued, कुछ ऐसे डिपॉजिट्स हैं पब्लिक डिपॉजिट्स या कुछ ऐसे डिबेंचर्स हैं जो हमें पब्लिक को रीपे करना है, बट हमें पता ही नहीं लग पा रहा कि वो लोग कहाँ चले गए। जिन्होंने हमें पैसा दिया उनके बारे में हमें पता नहीं लग रहा है। हमने उनके घर पे चेक भेजा, चेक वापस बाउंस होके आ गया, चेक रिटर्न बैक आ गया। तो हमें पेमेंट करना है but the person is not about, कहाँ पे वो पता नहीं है पर्सन। तो ऐसे अनपेड डिपॉजिट्स या अनपेड डिबेंचर्स और उन पे इंटरेस्ट, वो सारा अदर Current Liabilities का पार्ट है। Calls in advance, calls in advance मतलब शेयर होल्डर ने पहले ही पैसा भेज दिया हमारे पास, हमने पैसा मंगवाया नहीं, शेयर होल्डर ने हमें पहले ही पैसा भेज दिया मंगवाने से पहले, वो calls in advance other Current Liability है। और कुछ अदर पेएबल्स भी हो सकते हैं जो अदर Current Liabilities का पार्ट है। ये सब छोटे-छोटे जो अमाउंट्स हैं ये सब अदर Current Liabilities में आते हैं। Now next is, next and last one of the Current Liability is short term provisions. Those provisions which are payable within 12 months or within operating cycle are short term provisions from the date of balancesheet. For example, provision for employee benefits short term हो सकता है, provision for expenses, provision for tax. Tax provision normally short term ही होता है क्योंकि जो आपने थर्टी फर्स्ट मार्च को टैक्स प्रोवाइड करा है, जैसे मान लीजिए थर्टी फर्स्ट मार्च 23 को आपने एक प्रोविजन बनाया है प्रोविजन फॉर टैक्स, ये मान लीजिए 20,000 का आपने प्रोविजन बना दिया, ये टैक्स का सेटलमेंट 23-24 में हो जाएगा क्योंकि जैसे ही आपकी कंपनी का असेसमेंट होगा, आपकी इनकम का असेसमेंट होगा, आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो ये जो टैक्स का सेटलमेंट है ये 23-24 में हो जाएगा, इसलिए provision for tax is Current Liability. Normally provision for tax Current Liability ही होता है क्योंकि उसका सेटलमेंट 12 मंथ्स में हो जाता है। और कुछ अदर प्रोविजन भी हो सकते हैं जिनका सेटलमेंट 12 मंथ्स में होगा, नेक्स्ट 12 मंथ्स में, balancesheet से नेक्स्ट 12 मंथ। तो these are short term provisions. ठीक है, यहाँ पे आके स्टूडेंट्स हमारा Non-Current और Current Liabilities का पार्ट कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, so you can go through the lecture, आपको इससे सारी चीज़ें याद हो जाएगी। अब हमारे पास जो Current Liability है, Current Liability को याद करने का short term borrowings S T B, then trade payables, ठीक है, T P, then other Current Liabilities O L L, O C L and short term provisions, O C L and short term provisions, O C L other Current Liabilities and short term provisions S T P. So Current Liabilities को याद करने का ये तरीका हो जाएगा। आपको हेडिंग्स याद होनी चाहिए क्योंकि हेडिंग्स के अलावा डिटेल भी पता होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम में ऐसे छोटे-छोटे एग्जाम्पल्स दे देते हैं और वो आपसे पूछते हैं कि ये कौन सी लाइबिलिटी बताओ। So you have to remember the headings also, sub headings also and their nature also. आपको नेचर भी पता होना चाहिए। सो गाइज यहाँ पे आके हमारा लाइबिलिटी हेड कंप्लीट हो जाता है। टिल then अब हम नेक्स्ट lecture में असेट्स वाला हेड कंप्लीट करेंगे। पूरा लाइबिलिटी हेड कंप्लीट है हमारा, अब हम असेट्स वाला हेड कंप्लीट करेंगे। Till then thank you.